हेलो फ्रेंड्स, आज खुश तो बहुत हो गए आप, पिछले 5-7 दिनों से आपको डेंगी फीवर था, डेंगी डाइगनोज हुआ था और आज आपका फीवर तूट गया है, आज तो खुशी का महौल होगा आप में, लेकिन थमें, जरा रुकें, जरा सुनें, जरा संभले अगर आपका फीवर आज तूटा है, तो आज से 2 दिन तक आपका critical phase शुरू हो चुका है, यस, आज आपने बिल्कुल सही सुना है, आज अगर डेंगी फीवर तूटा है, तो next 2 days आपके लिए बहुत critical है, मेरे क्लिनिक पे आए हुए जितने patients होते हैं, हमने जितने patients को hospital मे देखा है, मैं जितने patients को admit करता हूँ, जो जो मेरे contacts मैं सभी को मैं समझाता हूँ इस बात को, कि please अगर फीवर आपका टूटा है डेंगी में, तो खुश ना हो, 2 दिन तक attentive रहें, 2 दिन तक सतर्क रहें, क्योंकि इसी 2 दिन में जो होना है, वो होगा, तो क्या होगा, कैसे बचें, यह सारे questions की answer आज मैं देने जा रहा हूँ, इस वीडियो में, तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो को, देखें पूरा, आज मैं आपको बोलूँगा, share भी करें इस वीडियो को, क्योंकि यह वीडियो के वल आपके लिए ही नहीं है, आपके परिजनों के लिए भ यह आपके society के लिए है, यह पूरे nation के लिए है, देंगी, of course, देंगी, D, E, N, V से होता है, that is, देंगी virus, तो देंगी infection produce करता है, देंगी virus और देंगी को दो पार्ट में classify किया गया है, देंगी and severe देंगी, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आकर इस देंगी में हो classification है इसका and critical phage कहां पर आता है, तो सबसे पहले जब idis egypti, जो आपका mosquito है, खासकर female mosquito, यह आपके infective virus को carry करकर, जब आपको skin पर puncture करेगा, जब यह blood में transmit करेगा इस virus को, यह virus आपके body में circulate होना शुरू हो जाएगा, यह phage आपका शुरू होता है, incubation period के बाद, जिसको vire viremic phage बोलते हैं, तो incubation period में आप asymptomatic रहते हो, आप में किसी भी तरीकी का symptoms नहीं आता है, लेकिन जब आप viremic phage में आते हो, जब virus घूमना शुरू करता है आपकी circulation में, वहाँ पे आपको manifestations नजर आने लगता है, तो general manifestations होता है डेंगी का, fever हो सकता है, fever high grade होगा, backache बहुत ह होता है, कमर में दर्द बहुत होता है, headache होने लगता है, आँखों के पीशे इसमें pain होता है, nausea filling से रहती है, vomit होने लगता है, पेट में दर्द बहुत रहता है, joints में, muscular pain बहुत रहता है, कभी-कभी तो आप देखते हो, इसमें सुस्ती बहुत छा जाती है, irritability सी होने लगत है यहां पर ही हमें जानना होता है कि क्या वॉर्निंग साइंस है अगर वॉर्निंग साइंस आपको मिल रहा है जहां तक वॉर्निंग साइंस का सवाल है आने वाले वीडियो में मैं आपको वॉर्निंग साइंस बताने जा रहा हूं तो हमारे चैनल को बिल्कुल से प्राना होता है तो डेंगी में हमने क्लासिफाई कर दिया वार्निंग साइंस अब देखते हैं सीवेर डेंगी तो सीवेर डेंगी आता है इसी critical phase में वायरिमिक फेज आपका खत्म हुआ है पांच से साथ दिन में तो पांच से साथ दिन में fever भी आपका दाउन हो चुका है अब शुरू होता है उस और वायरिमिक फेज में वायरस आपके इन इह कूम रहा होता है लेकिन आपका जो प्लाटलेट काउंट्स है आपके बॉडी की जो हिमो डैनमेक्स है वह कुछ इस तरीके सा गरबडा जाती है कि आप दीरे धीरे शौक की और चले आते हो blood pressure आपका कम होना शुरू हो जाता है तो यहां पर आता है critical phase and critical phase generally last करता है two days अगर आप शुरुआत के दो दिन attentive हो तो आप आराम से निकल जाओगे इस phase से लेकिन अगर आप attentive नहीं हो आप खुशिया बनाने जा चुके हो आप मौल घूम रहे हो खानी पीने जा चुके हो रिस्ट्रेंट मजाना शुरू कर दियो तो कहीं ना कहीं आपका hemodynamics गरबढ़ाएगा और आप गिर जाओगे इसी critical phase में and manifest हो जाएगा severe dengue इसलिए मैंने आपको पहले भी बोला था कि जादे खुश ना हो दो दिन इंतजार करें दो दिन फेब्राइल होने के बाद आप चाहें कहीं भी घुमें आपको कुछ नहीं होने जा रहा है तो critical phase में generally दो बातों को ध्यान में रखा जाता है पहला platelet से related and दूसरा blood pressure से related धीरे-धीरे-धीरे critical phase में platelet का dip होने शुरू हो जाता है वो down होने शुरू हो जाएगा 80,000, 60,000, 40,000, 20,000, 10,000, even 1,000 भी हो सकता है और आप देखते हो ऐसे condition में mucosal bleeding शुरू हो जाती है active bleeding कहने का मतलब नोज से बलडा सकता है, मसूरों से बलडा सकता है, पिशाब में बलडा सकता है motion में, stool में बलडा सकता है आपको वामिटिंग होई है तो वामिट में बलडा सकता है अगर आपको खासी हो रही ही तो खासी में बलडा सकता है आपने जहां पे सुई चुब होया है, जहां से blood आपको निकाला गया है, उस side से भी bleeding आपकी हो सकती है excessively, तो इसका आपको ध्यान रखना है कि bleeding manifestations आप में ना हो, platelet बहुत नीचे dip ना करें, जो दूसरी बात है मैंने आपको बुला blood pressure, yes, blood pressure को भी आपको monitor करना बहुत जरूर में, इसलिए मैंने आपको बूला सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, रहे गई बात, इस topic से related, आपको critical phase के बारे में और कुछ भी जानना हो, तो हमें comment box पे डाल सकते हैं, आपको हर बार की तरह answer दे दिया जाएगा, thank you